Hey guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C S I R I M M T की तरफ से नई वैकेंसीज को रिलीज़ किया गया है। Institute of minerals and material technology की तरफ से आप सभी के लिए यहाँ पर वैकेंसीज को रिलीज़ किया गया है। दोस्तों, यहाँ पर यदि आपने डिप्लोमा किया हुआ है या बी ई बी टेक किया हुआ है या एम एस सी किया हुआ है या आप किसी भी पार्ट से यहाँ पर ग्रेजुएट हुए हैं तो आपके पास अच्छा मौका है यहाँ पर जॉब करने का। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर किसी भी प्रकार की अप्रेंटिसशिप नहीं रखी गई है, आपकी यहाँ पर जॉब होने वाली है। सैलरी भी अच्छी खासी है, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। आपके पास ऐसी ही डेली बेसिस पर नोटिफिकेशन पहुंचती रहेगी क्योंकि आपने all technical updates YouTube channel को सब्सक्राइब किया हुआ है। देखिए दोस्तों, आप इस नोटिफिकेशन को जरूर डाउनलोड करें हमारे टेलीग्राम चैनल से। अभी आप यहाँ पर C S I R I M M T की official Website पर हैं, तो यहाँ पर मैं आपको सारी चीज़ें वन बाय वन बताने वाला हूँ। आपका इसका डायरेक्ट नोटिफिकेशन पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन लेटेस्ट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं 10 नवंबर को ये रिलीज़ किया गया है। यहाँ पर आप सभी के लिए प्रोजेक्ट असिस्टेंट की वैकेंसीज को रिलीज़ किया गया है। मैं वन बाय वन सभी चीज़ों के बारे में फुल क्राइटेरिया आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पर जो पहला टाइटल है वो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के लिए यहाँ पर वैकेंसीज आउट की गई है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट की यहाँ पर आपकी पोजीशन होने वाली है। बीस हज़ार प्लस एच आर ए आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज एक रखी गई है। यदि आपने डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग में किया हुआ है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। मैक्सिमम में यहाँ पर फिफ्टी ईयर्स रखी गई है। तो आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ अटैच करके आपको दिए गए ईमेल आईडी पर सेंड कर देना है। अब एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ पर मिलेगा, किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है, मैं वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। नेक्स्ट जो वैकेंसी है उसमें प्रोजेक्ट एसोसिएट फर्स्ट के लिए वैकेंसी से, जिसमें यदि आपने एमएससी केमिस्ट्री से किया हुआ है या आपने बीई बीटेक यहाँ पर केमिकल इंजीनियरिंग या मेट्रोलॉजी से किया हुआ है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज चार रखी गई है। यहाँ पर आपकी जो एज रखी गई है वो थर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है। नेक्स्ट है यहाँ पर जूनियर रिसर्च फेलो के लिए भी वैकेंसीज को आउट किया गया है। थर्टी वन थाउजेंड आपकी सैलरी होने वाली है, प्लस आपको सिक्सटीन परसेंट का एच आर ए मिलने वाला है। अगेन यदि आपने यहाँ पर एम एस सी किया हुआ है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहने वाले हैं। नेक्स्ट जो वैकेंसीज आउट की गई है उसमें भी आप एमएससी फिजिक्स वाले अप्लाई कर सकते हैं। सेवनटीन थाउजेंड सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जिसमें बी बीटेक वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो वैकेंसीज आउट की गई है वो प्रोजेक्ट एसोसिएट सेकंड के लिए वैकेंसीज आउट की गई है। ट्वेंटी एट थाउजेंड के साथ आपको यहाँ पर एच आर ए भी मिलने वाला है। यदि आपने यहाँ पर B E BTech civil engineering के साथ किया हुआ है और दो साल का एक्सपीरियंस है आपका, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थर्टी फाइव ईयर्स मैक्सिमम एज यहाँ पर रखी गई है। अगेन प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए वैकेंसी है जिसमें डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेंटी थाउजेंड सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है और फिफ्टी ईयर्स मैक्सिमम एज यहाँ पर रखी गई है।
नेक्स्ट है यहाँ पर project number M L M L P के लिए यहाँ पर इकतीस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है यदि आपने यहाँ पर B B tech mechanical engineering से किया हुआ है तो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोस्तों बी बी टेक में भी वैकेंसीज आउट की गई है मैकेनिकल इंजीनियरिंग के साथ साथ सिविल इंजीनियरिंग वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा मौका है। यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है उसमें बी बी टेक इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पीडीएफ को आपको एक बार ज़रूर से रीड करें और आप जिस भी कैटेगरी के हैं आप उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अलग पोजीशन पर अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। 24 नवंबर इसकी लास्ट डेट है दोस्तों, है ना। तो ऑल ओवर इंडिया सभी स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। किसी प्रकार का डाउट लगता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। देखिए अब दोस्तों यहाँ पर जो वैकेंसी आउट की गई है वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर की गई है, तो पाँच साल का आपका यहाँ पर टेनर होने वाला है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि आपको अप्लाई किस तरीके से करना है। तो अप्लाई करने की डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आपको सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ एप्लीकेशन को फॉर्म को फिल करके आपको दिए गए मेल आईडी पर सेंड कर देना है। ठीक है ना। अब आपको पोजीशन चाहिए कि यदि आपने नेट क्वालिफाइड है या गेट क्वालिफाइड है तो आप इस पोस्ट के लिए ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है ना। तो इस तरीके से आप सारी चीज़ें देख सकते हैं। आपके सामने ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इस फॉर्म को ज़रूर से फिल करके आप इसको मेल कर सकते हैं। तो I think आपको आज की ये पूरी वीडियो पसंद आई है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए और आप चाहते हैं कि आपके पास ऐसी ही नोटिफिकेशन डेली बेसिस पर पहुंचते रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.